कोरोना वायरस का सब पूरे देश में देखने को मिल रहा है तो वहीं हमारा देश लॉकडाउन की इस्तिति मिना गुए सभी लोग अपने घरों में कैद हैं इस लॉकडाउन से गरीबों के सामने रोजी उटी की समस्या खड़ी हो गई है इस समस्या को दूर करने के लिए समा प्रियास है कि कोई विक्ति भूंका ना सोए उसकी दस्ती से लगवक्त 6 दिन से पहले तो भोजन हम लोग दे रहे थे हर घर गर पर भोजन पहुंचाना और 6 दिन से यह किट बनाना भी शुरू कर दिया है और मांटना भी शुरू कर दिया है जिसमें कि उनकी माटना भी को देखा तो ऐसे चाला हैं दढ़े सराकार संबमें संस्ताइब अन्य को एक समागी प्रियास विसने कर रहे प्रियानित्ति है तो यही प्रयास है कि सब तक कोई व्यक्ति ऐसा ना हो जो भूंका सोई हम लोग उने नम्मर भी अपने दिये हैं कि अगर किसी को कहीं से भी सूचना मिलती ही यहां के अत्रिक्त भी कोई अगर थोड़ा दूरी पर हमारी विदान सवाम है तो वहां भी डारेक्ट पहुंचता तो ऐसे पूरे ही प्रयास है कि कोई भी व्यक्ति भूंका ना रहे सब को भूजन मिले और सोशल इस्टेंसिंग का हम लोग पालन करें मैंने यहां भी लोगों से सबसे कहा है कि थोड़ा दूर दूर के हम लोग पिसका निर्मान करेंगे और जो भी शार्षन की निर्देशों का माननी मक्षवन्ती जी के निर्देशों का उनका हम लोग पालन करेंगे अगरों मेरी अपील है कि सोसल डिस्टेंसिंग हमको पालन करना चाहिए जब इसे करोना की जो चैन है स्वाइरस की इसको तोड़ाइंगे तभी काम चलेगा लगातार हम लोग दूर और मास्क जरूर लगा के निकलें वरना घर पर ही रहें अब आगरा हमको लगा था कि बहुत अच्छा बलकि में एक आपी के चैनल पर सुनना था एक डॉक्टर की राय को तो उन्होंने कहा था कि पांच अपरहल तक हम लोग उस पर काफी काबू पालेंगे लेकिन ये करना चाहिए अपने लिए अपनों के लिए समाज के लिए हमको गरों पर रहना है और प्रधान मंतीजी जो हमारे घर के मुखिया मुखिया के रूप में लगातार हम लोग से आभान कर रहे हैं और कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं चाहें उत्तर परदेश की सरकार हो उत्तर करेंगे तब हम फाइट लड़ेंगे और यह यह तो रोकने का सबसे पहला प्रयास है और मुझे लग रहा ता अगरा ठीक होता जा रहा था मेरी बात हुई थी अध्यारियों से लेकिन यह दो दिन की जो है जमातियों वाली यह बहुत चिंतनी है फ़्पार नहीं पाइब पाली यह बहुत प्रयास है और दो हैढ़ेंगे जमातियों से बात्ता है